Smoking causes cancer, smoking kills. धुम्रपान से कर कोग होता है, धुम्रपान जान लेवा है. Consumption of alcohol is injurious to health. मदरा पीना स्वास्थे के लिए हानिका रख है. Be safe, don't drink and drive. सुरक्षित रहें, मदरा पान करके काड़ी ना चलाएं. Drug consumption is injurious to health. मदरा पीना स्वास्थे के लिए हानिका रख है. मदरा पीना स्वास्थे के लिए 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 है. भाई तुम लो टाहिना उन्ही का है सब बताते हूं गजिसक सबदो के positively लाई हूआ कि झाल कि परन बताते है कि ऩुआ है तुआ है कि अ कि अ कुआ है क्या सोची हो सीता सब अल्ला की मर्जी है हम वो सब नहीं बदल सकते हैं आप मेरे घर जाते हो बाई सब खुश है ना सब कुछ बढ़िया है तुम्हारे जाने के बाद उस घर में कोई खुश नहीं है वहाँ बस मातन चाय हुआ है कोई भी मुझे माफ नहीं करेगा इतनी बड़ी गलती की है मैंने जो हुआ उसे जाने तो अच्छा तुम्हारे साथ उननी क्यों नहीं आया क्या उसने कहीं कुछ तीन मैने पहले फ्लैट छोड़कर निकले हैं एक सेंसेश्टल स्टोरी लिखाए बोलके उसके बाद कोई ख़वर नहीं है अकेले कितने और वक्त तक मैं बॉम्बे में रहती पहचानवालोंने बताया तब यहीं आ गई आपस में कोई जगड़ा हुआ था क्या कभी भी नहीं भाई मैं उसकी जान हूँ उदास मत हो उसे कुछ भी नहीं होगा इस हालात में तुमने यहां कर अच्छा किया झाँ मैं उठा लेती हूँ और हाँ अकेले मत जाना मैं भी आता हूँ दिलासा देने के लिए बहुत कुछ बोला होगा पर मैं भी घबराता हूँ आउ चलो ऩरत देने के लिए। मैं भी आता हूँ छबोला करना आता हूँ खांसा क्या हुआ वो इतनी रात को सो गए थे क्या बाहर अंधेरा करके रखा था शाम होने का इंतजार ही होता है सोना ही तो काम है अब मेरे साथ कोई और भी है आप गुस्सा मत कीजिएगा कौन है वो देवकी हमारी बेटी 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 माजी, माजी माजी कौन है, क्या हुआ ये देखो, कौन है मेरी सीता बेटी है क्या दादी जी, मैं हूँ सीता मेरी बेटी रागवन नायर अभी मेरे जाने का वक्ता आ गया है मेरी बेटी को देख लिया बस एतने साल मैं प्राण बचा कर सोई थी अभी शांती से मर सकते हूँ हे भगवान कैसी हो तुम बेटी लंबे सफर से आई है उसे नहाने दो वो अकेले क्यों आई है उसको काम से छुट्टी नहीं मिली ऐसा बोली वो आपने उससे बात नहीं की अभी तक इसलिए उसने कुछ खाया नहीं पूरी उमर बात ना करने की एक वज़ा बन गई है वो सुनिए अभी वो सब भूल जाईए हमारी ही वेटी है बाबा आओ बेटी आओ बाबा अभी वो हमारी है इससलिए आप आप एस्या sigui इससे ये फ्जसास उसांशनी रहाग बाबाडर झाल झाल मम्मी आओ पीठी नदी पार गई थी आओ इधर बैठो इतने साल से एक ख़त तक नहीं ये तो बता सकती थी ये देखो कितने बड़े हो गए हैं आओ मामी को भूल गए अभी भी कहानी सुनने जरूरी है अच्छा है हर दिन नहीं कहानी की तकलीफ मेरी खत्म हुई है अभी तो मामी आ गई है अमा आप बच गए अच्छा अच्छा अमा आपको तो रसोई में काम है ना आप जाओ चब अभी खाना खाके बात करते हैं आओ येलो थोड़ा और लो अरे लेलो ना थोड़ा और येलो पापड खाओ अभी मन शान्त हुआ है सारा द्रिश्टी दो शड़ गया है भगवान नहीं नहीं मैं करती हूँ चलो अपने जहीं नहीं ज़ओे बाइन षड़ा elder सबस्टी जहा लोड़ मोड़ा संपने वबुणी दो रख कर अदो को जिए उता है समल के, समल के पह रखो देखो मामी बाबू को भी चाहिए ना हाँ क्यूं क्यूं नहीं बाबू को भी मा के हाथ हो मिल जाएगा तुम लोग भी आ गए एक और गाय लेना ही पड़ेगा दूद कम हो गया है बच्चे आ चुके हैं ना दारू तुकान बंद है फिर भी तुझे फर्क नहीं तुम्हारा दिन अच्छा हो जाओ तुम्हारी बीबी माई के जब वापस आ गई क्या जी आ गई है गोपाल ठीक हो ना हाँ ठीक हो पहला दर्शन मेरा नहीं हुआ ना हुआ तू भी क्या इस बार का सबसे अच्छा तौफा तू ही तू लेके दिया तौफा तुझे भी देना ही है लो रख लो कौमत ले लो सीता कहा है बच्चों को लेकर मंदिर गई है मैं चलता हूँ संभल के उत्रो सीता सुमी घर पे पूछा तो पता चला तू मंदिर गई है काम पे लगी है सुना प्राइवेट है ना किधर भी हो चाहे अच्छी पगार मिलती है सरकारी काम का इंतिजार करोगे तू मरने पे मिलेगा क्या हुआ तेरी शादी की बात ओ शादी होने से रही मांगली खुना मैं रिष्टे आते ही चले जाते हैं सब ठेक हो जाएगा नहीं हुआ तो ठीक मैं भी तेरे रास्ते पे आऊंगी कहां है इसके पापा सब बताती हुआ तु डर मत ऐसा कुछ नहीं होगा उन्नी आएगा आएगा वो मुझे भरोसा है लेकिन इतना वक्त लगता है आग से खेल रहे हो थोड़ा समल के बच्चों बाबू सो गया सो गया होगा बीटी बहुत राथ हो गई ना मामी बाबू किसके जैसे दिखेगा उन्नी मामा जैसा ही दिखेगा हुई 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 मेरे बारे में भी बताओ अपने भगवान से मैं क्यों बताओ तुम्हें तो भरोसा है ना आ रहे हो कुछ दूर तक साइकल पर मैं नहीं कोई देख लेगा तो अरे यहां कोई है ही नहीं आओ बेटो आओ ना अरे अरे बहा नहीं हाँ चलते हैं पगड़ो चले पर ऊपर तो देरे चलाओ उज्चे जिखा रही हो ब्रेक चुड़ो ब्रेक चुड़ो चलो चले मैं चल के जाती हूँ अब नहीं गिरेंगे मैं हूँ ना चलो संभाल की हाँ बस यहां से मैं चल के चली जाती हूँ चलती हूँ माँ सुन नजर हट्ते ही गिंती बदल देता है क्या हूँ अबेटी हाथ पे आते से मैं पठाव से जल्दी जाके घाव साफ करके आओ जाओ आज वो मंदिर से आते हुए रास्ते में गिर गई थी साइकल के सवारी कैसी थी साइकल ऐसे ही नहीं गिरी वो उन्नी के साथ साइकल पे थी वो मिनाक्षी के लड़के के साथ पहचान रखना भी मुझे पसंद नहीं है और बेटी अगर तुम उसके आगे कुछ सोच रही हो तो अभी रोक दो से वो सब जहलने की ताकत हम में नहीं है बेटी चंद्रा मामा आये थे गर पे अगले हटे उनका बेटा आ रहा है इस बार आते ही शादी करवाएंगे बाबा ने बोला कुछ तो जल्दी ही करना पड़ेगा घर पे आकर बाबा से पूछू शादी के लिए ए नहीं नहीं वो बड़ा प्रॉब्लिम हो जाएगा घर वालों के अनुमति से हम कभी साथ मेरे बाएंगे तो फिर एक ही रास्ता है बाग चलते हैं सब शांत हो जाएगा तभी हम वापस आएंगे बॉंबे के एक इंगलिश पेपर से मुझे बुलावा आया है क्यों आने को तेयार हो ना आती हूं मंदिर जा रहे हो वह सही है जल्दी आजाना हम मा बाबो जी से अलग रहने का मैं कैसे सोच सकती हूं कुछ समय बात सब सही हो जाएगा पहले तू अपनी पसंद की जिन्दगी के बारे में सोच दस बजे उन्नी भाई आएंगे ऐसा बोला शायद तभी सभी घर में सो गए होंगे न वही होता है हमेशा बाबा अभी ज्यादा ध्यान देने लगके हैं और मुझे वही डर है तुम भाग जाओगी ऐसा किसी ने सोचा भी नहीं होगा झाल अबू भाई वहाँ है अरे अब क्या करेंगे सुनो हम कुछ तेरा और यहां रुखते हैं मुथते हैं अबूद यहां वहाँ मुथते हैं वह दाड़ी पूरा निकाल दो और मुछ रहने देना, ठीक है? सकती हैं कि वदोल क्वाध के क Katie's Home खुना निकालि inne है हुआ हैं बेटी आ गई तो इंसान ही बदल गया हम जी एक नया जनवी समझ लो चंद्रा आओ घर आओगे न और नहीं तो क्या मैं सीता से मिलने ही तो आया हूँ पुरानी बातें सब मैं वो सब उसी दिन भूल गया था रागवन जी मैं भी बाहर निकला हूँ गाओं में निकले और गाओं वालों से मिले कितना समय हो गया सब ठीक है न पंडेजी सब ठीक है कुछो ना हाँ क्या हुआ चुतन जी बच्चों से मिलकर इतनी जल्दी वापस आ गए ऐसे दरदर भटकने से अच्छा आप बच्चों के साथ प्यों नहीं रहते रहने तो छोड़ो जो खुष था आपने सब कुछ बटवारा कर दिया पर कोई बात नहीं हम लोग है न कुछ खाया यह नहीं लेकिन दारू मत पी ना इस बार का तिवार ऐसा होना चाहिए कि बुड़े जवानों को मज़ा आना चाहिए इस बार का तिवार हाँ देखिए इस बार का तिवार बहुत ही धोंधाम से होना चाहिए इस बार का तिवार अच्छा होना चाहिए और चार साल तक आप नहीं थे तो सब कुछ आजीब ही था इस बार मैं ही हर चीज में आगे रहूँगा मस् वही चाहिए हाँ जब तक रागो जी आगे हैं फिर हमें किस बात का डर है इस बार का त्वार अच्छा होना चाहिए बुड्डे जवानों का मज़ा आना चाहिए वो सीता के पती के बारे में कुछ पता चला क्या बिटा कोई ख़बर नहीं मिली अम्मी अपने दो शरीफ को खत भेजा है मैंने बंबई में उसकी अची पहचान है वो ज़रूर ढोड़ निकालेगा घर वाले सोच समझ के निकाह करते हैं न तो बच्चों को खेल लगता है जब जेलेंगे तब समझेंगे तुने कुछ खाया नहीं न बेटे भूख नहीं अम्मी भूख नहीं ऐसा इसलिए नहीं मैं जो बनाती हूँ तुझे पसंद नहीं न बेटे अच्छा खाना बना के देने के वास्ते एक लड़की लाने को बोले तो मुझे चिलाने लगता है हेलो, वो मैंटर दिया नहीं सेगंड पेज पर आना ही चाहिए दो कॉलम रखो समझे हाँ स्टिल सब वरगी से लेकर आए हाँ मैं एडिटर से बात कर लेता हूँ ओके ठीक है आएए यहां बैठिए चाहे लेके आता हूँ सर इस बार का तिवार अच्छा होना चाहिए कौनो कहां से आ रहे हो हम दोनों पत्रकार हैं शेहर से आ रहे हैं किस से मिलना है चाहे यह सब महंगा होगा ना जूम लेंस वाला है चालिस हजार का बंबई से एक सीता आई है क्या जानते हों? यह जानता हूँ हमारे रागो जी की बेटी है अभी थोड़ी देर पहले नदी के पास से जा रही थी क्या हुआ बाई हाँ क्या हुआ आपको ही ढूंड रही थी बच्चों को नदी में घूमने का मन है ठीक है चलते हैं कभी ऐसे लगता है बॉम्बे जाके मैंने ये नदी, बोट, प्रकृती सब खो दिया था कुछ भी हो पर शहर के जिंदगी गाउं के जैसे बिलकुल नहीं होगी वहाँ तो देखने के लिए बहुत कुछ होगा न ऐसे ही होता है बड़े-बड़ी इमारते, रास्ते, सब है पहली बार देखने में सब अद्भूत लगता है बाद में पता लगता है कि हम अकेले ही हैं अकेले ही सब सोचना मुझे बहुत अच्छा लगता है भाईया हुआ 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 है हुआ हुआ है चलो चलते हैं आजा रहा हुआ है वेल और आप से आप से बेट आप यहां बेठो आइसे ताली बजाने से कुछ नहीं होने वाला, सीता वो पुराना गाना गाउना याद नहीं है भाईया हेई, गाउना, सब याद आ जाएगा मैं भी साथ में गाउंगा गाउना, मामी उत्रो, बेटी चलती हूँ क्या तुम सीता हो, मैं हूँ, क्या हुआ, हम जनरलिस्ट हैं, सीता से मिलने आए हैं, क्या हुआ, कुछ बात है, उन्नी के बारे में सुमित्रा, बच्चो को लेकर घर जाओ, मैं आती हूँ मैं रभी, यह फोटोग्राफर एलेक्स, हम पेपर भूमी से हैं उन्नी को जानते हूँ, हाँ, जानते हैं, हम एक साथ ही बॉम्बे में काम करते थे, ए, क्या कर रहे हो नो, प्लीज, उन्नी के बारे में एक ख़बर सुनी हैं, एक साइड न्यूज, क्या हुआ उसे एड्स था, बोला गया था, डिप्रेशन में आके उसने सुसाइट कर लिया झानते हैं, यह, जज़ बुच को जव सकता हैं, हमें आएा हैं, यह, जब नहाई भिया हैं, हमें लिए ऋगला यह, क्या हैं, हमें बुच्त्का रखहराँ.... कुछ तो गड़ बड़े यह खबर आखिर हिंदी पेपर में ग्यों नहीं आई इसे नहीं हो सकता मेरे उन्य को कभी यह बिमारी नहीं हो सकती मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा है फिल्हाल इस बीमारे के बारे में किसी को पता ना लगे बस रहा है झाउ नहीं हो बड़े हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है लोगों से रिष्टे बनाए उस तोर पर यह बीमारी फैली ऐसा कहा जाता है आत्म हत्या और बीमारी की बाते पुलिस ने सही बताई है सीता को और उसके गर्व के अंदर बच्चे को भी बीमारी हो सकती है यह डॉक्टर का कहना है एक बार यहां देखिए आपकी बेटी भाग गई थी ना यहां कोई प्लग नहीं क्या इसे लगाना है हाथ अटाए ना हमने सुना है कि आपकी बेटी भाग गई थी उसने आमें कुछ नहीं बताया था बार निकलो दर्वाजा कोलो बार निकलो दर्वाजा कोलो दर्वाजा की बंजर रख्णा है क्या जी अब तो कुछ बोलिये कब से पूछ रहें आप से कुछ नहीं बता रहें आप बंद करो ये सब है क्या कर रहे हो ये इंट्रिव्यू के लिए है बसो गया तुम लोगों का इंट्रिव्यू सब उठा के जल्दी से निकल जाओ यहां से नहीं तो सब तोड़ फोड़ दूँगा मैं तुम को अलो ये बोलने वाले तेरी तो नहीं निकलो यह से निकलो अभी कभी निकलो अभी गलती से भी एक भी न्यूज वाला नहीं आना चाहिए धर हे अल्ला ये क्या हुआ उस लड़की का ये हाल हो गया ऐसी हालत कभी उपरवाला किसी को ना दे तूस से मिला गया नहीं अमी उसे देखने की ताकत नहीं है मेरे में उसको कोई अस्पताल में क्यों नहीं दिखाते कैसे बाहर निकलें लोगों के सवाल जवाब से परेशान हो गये है सीता को नहीं बुलाया सीता के लिए खाना अंदर कमरे में देते हैं डर डर के हम यहां रहते हैं मेरे हस्बेंड आते ही हम यहां से चले जाएंगे फिर रहना अकेले मुझसे अब यह सब कुछ देखा सुना नहीं जा रहा है देपी खाने के बाद बरतन भी दो कर रख देना की अवाना थाएंगे यहां इंव네 यहां कोई नहीं है क्या आईए अंदर आईए बैठने नहीं आया हूँ कल पंचायत की कौमेटी थी सीता इस गाउं में नहीं रुकनी चाहिए यह गाउं का नेड़े है आखिर मैं उसे कहां बेज सकता हूँ चंदरन पिल्लाई यह उसका भी तो घर है ना वो सब में नहीं जानता हूँ मैं तो बस गाउवालों का निर्ने बताने आया था कमेटी का निर्ने है सो है लेकिन उसे ऐसी हालत में कहां भेजू हूँ हाँ शरीफ का खता यह उन्नी के मौत के बारे में जानने के लिए मल्याली असोशेशन और प्रेस वालों ने कहा है कि वहां के मुख्यमंत्री को और जिदे नहीं होगा जे सामनी सोचा था यह से कुछ तो गलत है सच बाहर आकर रहेगा बस हिमत मत हार ना मामी किसी ने देखा तो नहीं तुम लोगों को अम्मा नहीं है वहां मामी क्या बिमारी है आपको मर जाओगे ऐसी बिमारी है अम्मा भोली सही बात है क्या तो फिर मामी आपके पेट में का बाबू भी मर जाएगा तुम जाओ यहां से जाओ तुम यहां से कितना भी बोलू मानते ही नहीं है कुछ हो जाएगा तो मेरी बात मानते ही नहीं है दोनों को मार दूंगी मैं चलि यहां से जा यह विजय कब आएगा मुझे नहीं मालूम रात को ही आएंगे बोले अच्छा ही होगा अभी आने वाले वक्त में अच्छे से जी सकते हैं सब लोग चले जाओ मैं अपनी बच्ची को छोड़के कहीं नहीं जाओंगी बखवास मत करो देवकी वो मर ही रही है बच्चा पैदा करने तक भी नहीं टिकेगी वैसे ही कुछ तो बिमारी है जान बूच के कोई अपने उपर लेगा क्या देवकी ए भगवान मेरे बच्चे को ये दिन दिखाया वैशा के बेटे के साथ भाग गई तो जो होने वाला था वही हुआना कर्बो का फल और क्या अच्छा मुझे छोड़के जाने का सोच लिया ना तुमने आकर कर्फ जोड़के लिया थाम कर दो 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 अज है झाल झाल खवक, बाइन... हाँ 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 क्या वा दूद निकाल लिया अबु भाई यहां का काम छोड़ दो बीवी ने बोला ऐसा अब गाय को वो भीमरी थोड़े ही है वह भाई हो रिष्टेदर चले गए तो तू यहां क्या गर रहे है है में अब चले गए अब आदेजी तक तो तेरा भाई यहां हां अभी अभी फिर भी मुझे एक बात ने तक ने बच्पन में मैं और वो तुम्हें बाहर लेके गुंगते थे कुछ गलत ने किया है मैं आखरे दम तक भी तुम्हारे साथ रहोंगा लेकिन एक बात मेरे बच्ची कुछ गलत मत करना है चाहे कुछ भी हो जाए इंबत मत आरणा है ने बगया सबसे अक्षी गाव मेरी यह चाय है इससे अच्छी अब किसिको नहीं भाये जो भी पिए वो मस्त हो जाए सबसे अच्छी मेरी यहलो दूद तो तुमने अब दूद भी बेचना चालू कर दिया रागव जी के गर का है मेरी दुकान बंद करने का इरादा है क्या उस घर से कुछ भी लेन देन नहीं करना है ये गाउवालों का निर्ड़ है कमेटी? कौन सी कमेटी? पंचायद कमेटी तुम इस गाउव में नहीं रेते हो क्या? आपको तो पता है मैं बचपन से उस घर की रोटी खाते आ रहा हूँ खुद के बच्चों के साथ मुझे भी हमेशा किताब लाके देते थे सीता के बाबा ये जात बात के नाम से आप मेरा दिल मत तोड़ो मैं ये सब नहीं मानता सब मानता हूँ वो लड़की को फैलने वाली बीमारी है तु भूल गया क्या? सब जूट है ये उननी को किसी ने मारा है बॉंबे से शरीफ का खत था वहाँ वो लोग पूच्टाज कर रहे थी अच्छा है तो ये जूटी कहानी है जो फैल रही है मैं बैस नहीं करूँगा मैं सीता को सीटी लेकर जा रहा हूँ अच्छे डॉक्टर को दिखाने देख जो बोलना था बोल दिया सीता इस गाउं से गई तो ही इस गाउंवालों को शांती मिलेगी इस मामले में ये गाउंवाले सब एक जुट है तू खिलाफ मत हो ना ये दुनिया भी खिलाफ हुई ना तो भी मैं तुमारे साथ नहीं होँगा पक्का तो फिर फिर तुझे देश निकाला करना पड़ेगा देखो इस बंद मुटी से भी ज्यादा कठ हो रहे मेरा मन मुझे कोई नहीं रोक सकता मरने तक इसी मिट्टी में जियूँगा मैं अल्ला के बंदे को बस इतना ही काफी है तेश निकाला नहीं देना चाहिए था बिना दूद के चाय जैसे अबु भाई के बिना यहां कुछ नहीं होगा कोई जरूरत थी अपने ही लोगों से जगरने की वो लड़की के मामले में घर वालों से ज़्यादा तकलीफ है क्या कहते हो अच्छी तो दिखती है ना छी निकल दुकान से अबु भले ही गरत कर रहा होगा उसके बारे में गरत बोला ना मजाग सब अच्छा है लेकिन आवकात में रहकर देश निकाला हुआ आदमी को तुम दुकान में बैठोगे ठीक है ज्यादा तकलीफ तो नहीं होगी ना यह सब क्या तकलीफ है बेटे यही समयपे सब कुछ खाने का मन करता है ना क्या कर सकते है खुदा अने उसकी किस्मत में कुछ और ही लिखा है ना अमी मैं चलता हूँ आपको कुछ पैसा चाहिए क्या कुछ नहीं चाहिए बेटे तू समहल के जाना तू यहां आता जाता है क्या मस्चिद वालोंने पूछा मैंने मना कर दिया ठीक अमी मैं आया था किसी को पता ना चले नहीं तो वो सब आपको परिशान करेंगा हमको पहले से ही शक था इसलिए इंचजार कर रहे थे अरे सलीम तुम हमें माफ कर दो अभी जगडा मत करो माफ करूँ तुम लोग हमें वेवकूप बना रहे हो अभी पूरे खांदान को देश निकाला कर देंगे गल्ती मेरी ही है मुझे या नहीं आना चाहिए था आगे से ऐसा नहीं होगा मेरी अम्मी को छोड़ दो उसे लेकर आऊँगा वदा करता हूँ विचारी वो वहाँ इंतजार कर रही होगी हार गया हूँ ऐसा मत सोचना इसके नाम पर अगर मेरी अम्मी को परेशान किया तो जानते हो ना तुम्झे ताजा चिकन है समझ के खा लो क्या हुआ भाई कुछ नहीं है बेचारी अम्मी कितने दिल से बनाया ता खाना वो कमीने आ गए अमी को भी बुरा लगा आपने बगवान को दिखा है नहीं ऐसा क्यों पूछ रही हो मैं अभी भगवान को सामने ही देख रही हूं कि अज क्या हो गया यह बारी सुक्यों नेरी आपको बीडी पीनी होगी ना पीलो अरे वे किसी बात मी है तुम दर्वाजा लगा के सो जाओ बारिश रुपते ही में चला जाओं यह बारिश में कैसे नाओ में सोने वाले हो आज यहीं सोजाओ नहीं ऐसा नहीं हो सकता गांवालों को इतने ही तो चाहिए है किसी को नहीं चाहिए हम दोने यह तो किसे दर्ना है तो फिर एक चताई और तक्या देदो मैं वहां सो जाता हूं हम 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 कि अभी एक साथ रहने भी लग गए हो अभी बता चला क्या भाई साब अभे फैल गया ना तो कुछ करके मतलब महीं पड़ा लिखाई वाला तुझे नहीं बता गया ओ ये तो अजीब ही है बहुत रामा ने यो जिन्यो यान्मा ना साव्या वीलो रूतने रामा देवा पाधतने नीना खिल्ले दुम् कन्मा शामुंदे नी किन्नो निन्मा नसुतो नीरल्ले दुम्मा लामा भावा ने विल्ची चीरे नं पैदल्ले नी पेडी केंडा एन्नुडे यास्रमा तिंगल्ड ओनालुम्सीदे मुझे संभालने आए और सब काम सिगे ना यह सब तुम्हें घर पे हमेशा करता था तो कैसी रही तुमारी बंबई की जिंदगी किसी को भी नहीं बोल सकती है ऐसे दुख है मुझे भाई आपको पता है चार साल मेरी लिए मेले जैसे थी मन को अर्दन को पूरी खुशी दे कर उन्हीं कुसर गये सुनो मुझे माफ कर दे नहीं कर ल्ट जैसाँ कुनी उन्हीं कर दो कर दो जhtaुशी झाल नहीं कि कर दो लाल पत्वचे कर दोम को अक्छ़ी आपिव鍍ा कर भा呢 और व dedim कि कॉ circles नहीं क treaties कि खाष्यू वी मॉझ भा का लंबते कि कि भाई आपसे एक बात पूछो आपने शादी क्यों नहीं कि अभी तक अच्छी उमर के वक्त अम्मी ने बहुत बोला था अड़ाई के इसाब से काम और एक खुबसूरत लड़की अम्मी की ख्वाहिश है अभी भी हो सकती है एए एसी ख्वाहिशे मैंने कब की दिल से निकालकर नदियों में बहा दिये भाई आप ये काम क्यों नहीं छोड़ देते ये नदी ये नाव सब मेरे अब्बू की याद है सिता तुम्हें पता है बच्पन में अब्बू मुझे रात को नाव में बैठा कर नदी में गुमाने ले जाते थे जब आट साल का था तब अब्बू बज़र गई ऐसे रात को नाव प्याके ले जाते हुए अब्बू मेरे पास आते थे मैं अब्बू को महसूस कर सकता हूँ जब भी मैं नाव में होता हूँ ऐसा लगता है कि अब्बू मेरे पास यह अब्बू करेंगे अब्बू करेंगे पास आते नावाणनों ताउड मेरे अब्बू मेरे अब्बू करेंगे जाते हुए मार के भगाओ इसे थोड़ी भी इंसानियत नहीं है क्या तुम में इधरा के ज्यादा मत बोल चलो मैंने पहले ही बोला था यहां मत आओ बगवान को भी मसे नहारास कि आप बोला सुमी पहाँ कर दो कर दो यह लोपत्ता ऐसे नहीं भाईया बीच में से काटो इसको मैं इन सब के बारे में नहीं जानता हूं कर दो कुछ चान्या कर दो कर दो दो कर दो कर दो करनाüş़ंद युण नहीं नहीं उस घर पे नहीं जाएंगे इधर चलो साइब कर दो तो सरीवें बंभ अखिए प्रेश प मार्टन आ कीर अएंगे रफया कर दो जहाजे घरत उरकी है झाल झाल जो कि अपाए वे यह है कि यह है कि अब और है है जब यह जब हुआ कि है थे है यह यह है इसा है क्वेड को कि एफ एकरि शाया है जबी मैंने कर दो दो फिर एक लिए अ च्छीप सा भूप मेरा पीछा कर रहा है लेकिन उसमें मेरे ही जाया थी तो फिर मुझे बुला लेती ना मैं आई थी उठके आप अच्छे से सो रहे थे इसलिए आपको नहीं उठाया जो भी है डॉक्टर को दिखाते हैं और वैसे भी नौ महीने होने वाले हैं यहां से बाहर कैसे निकले वैसे सिटी में रहेंती टीचर का आश्रम है तुम वहां रुख सकती हो टीचर के बारे में मैंने भी सुना है कल के कल ही सिटी जाके टीचर से मिलते हैं उस लड़की को यहां रुखने में तकलीफ होगी ऐसा टीचर बोली क्या मैं ठीचर से एक बार मिल सकता हूँ मैडम येस बाकी मैंने सब सुजैन को बोला था ऐसा बोल के हाथ मत छोड़िये कुछ दिनों के लिए तो मिस्टर अबू आपको मेरी बात समझ नहीं आ रही है क्या यहां के बाकी लोगों को तकलीफ में नहीं देना चाहती सुनी सुनाई बातों से आया था सुचाता थोड़ी इंसानियत दिखा होगे इस चीज में मैं आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकती उस लड़की से मुझे कोई दुश्मनी तो नहीं और कोई मदद हो तो हम जरूर करेंगे और क्या मदद करोगे तो फिर ठीक है आपका ये आश्रम सिर्फ नाम का यह ना सही का ना मिस्टर जबान सम्हाल के बाद करो चलता हूँ अरे लोहिदा दास आये है कौन? सिनेमा डिरेक्टर शूटिंग है? एए नहीं वो सीता को ढूणने आये थे मैं दिखा के आया हाँ सीता से अब क्या? उसकी कहानी पे फिल्म बनाना चाहते हैं नहीं वो अपना उन्नी है ना? वो उनका दोस्त था उसको एड से बताया ना उसको क्या बोलकर तुझे समझाओ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा उन्नी क्योल मेरा दोस्त ही नहीं था मेरे लिए छोटे भाई जैसा था उसने आत्म हत्या किया नहीं यह मैं मान नहीं सकता मैं भी नहीं मानती मुझे और मेरे पच्चे को भूलकर उन्नी कभी नहीं जाएंगे तो बता हुआ क्या था? मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता सिता, देखो मैं एक बात कहूँ तुम मानोगी बोलो हम कितना भी रोले खोया हुआ वापस नहीं आता तुम्हें समझना ही होगा मैंने उन्नी को खोया वो मैं जह रही हूँ लेकिन मेरा भी मा, बाप और मेरा गाव सब खो चुका है यह धरती पे मैं अकेली हूँ मैं क्यों जी रही हूँ किसने कहा कि अकेली हूँ हम तुम्हारे अंदर एक नई जान पल रही है वो तुम्हारे शरीर का हिस्सा है आत्मा का हिस्सा है उसे करुणा अधिखाओ प्यार दिखाओ वो बच्चा तुम्हारे हर दुख को खत्म कर देगा अईसा सोचो उमीद ही है, जो हमें जगाए रखती है ये सबके चक्कर में मैंने आपको एक चाई तक नहीं पूछी नहीं नहीं, अभी कुछ नहीं, जब मैं बोंबे में था, तुमने मुझे बहुत खिलाया मैं चलता हूँ मुझे कहीं जाना है वैसे अभी मुझे कोई कोड़े जाना है फिर अगले हपते बोंबे भी जा रहा हूँ मेरे सिनेमा का पांस दिन का काम है और वैसे अपना शरीप भी आजकल बोंबे में ही है जी हाँ मैं उससे मिलूंगा मुझे जानना है कि उन्नी को क्या हुआ शूटिंग के बाद मैं फिर वापस आऊँगा तब तक के लिए अपने बच्चे के लिए जीना सब ठीक हो जाएगा और अपने आपको शान्त रखना सही नहीं होगा मुलाना जाके बाद किया क्या हुआ वो नहीं मानने वाला घमंडी अब दो ही रास्ते हैं एक की दोनों को यहां से मारके भगाओ नहीं तो दोनों को मारके नदी में फैक दो हाँ मारके भगाया तो भी अबु नहीं जायगा उसने एक चीज मनमे ठान लिया तो ठाना हुआ है वही तो मैं बोल रहा हूँ न ऐसे इंसान के आगे तो भैस के आगे बीन बजाने वाली बात है आप लोग हाँ बोल दो बाकी सब हम देख लेंगे उन्रह देख, बात होग कि जए झाल धो हookी एम अजिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु हुआ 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 है बेटे अबू, क्या हुआ है क्या हुआ है उन लोगों ने मुझे वहारी डाला है आओ, रागर जी के आचाता है नहीं, ऐसे हालत में सिता लेखी भी तो दुखी हुआ है तो फिर मैं तुझे कहां लेके जाओ वहां होता तो, अच्छे से सो सकता था तो आओ वहां हुआ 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 ह हुआ हुआ है इसा मेले मेघसे हो आट और मेले को ए आट इसा मेले की रह사 और मेले करे रहा व्लावा प्रुब बिए इने वे झाल पॉर्ष भाका वेखा ऊजने एवां अजय संहाओं किलर हम उता बाका वान भायदा थुग पालाय वाजान वाज़दना पिसाल जिन का व्लार में लोपा झालन कालुू नतुम इल्या बच्र नतुम मेजलुना, फब बाल रख्मान मिन शयए, इन एं उन्तुम इल्या स्थिभूूनु कालू रद्बना यालमू, इन्या इल्यकुम लोपसलुनु वो मा अलियना इल्ल बलागु लुबीनु मुझे दिखाए बिन अम्मी को मैं नहीं लिए जाने दूँगा मुझे मेरी अम्मी को देखना है तुझे अम्मी को देखना है तो देख समझे कंधे पे लेना है ले ले वैसे ही हम सब लोग निकल जाएंगे उठाने के लिए सिर्फ तू ही होगा और कबर में दफ्राने मस्जिद लेके माता आना क्यों मानते हो उसके लिए पूरे गाउं को ठुकराया था ना तुने दराजा उठाओ लाल, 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 है बाल, लाल, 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 लाल था कुछ पर पर राइख करें कि लिए था है नहीं कोई बात नहीं मेरी अम्मी मेरे दिल के अंदर है कोई कितनी भी कुशिश कर ले लेकिन मेरी अम्मी को मुझ से दूर नहीं ले जा सकते क्यों रो रही हो मुझे कोई दुप नहीं है दुप नहीं है तुम सोजा अबो भाई कोई तो आ रहा है तुम अंदर जा कौन है आप क्या सीता का घर यहीं है जी लेकिन आप कौन है मैं उन्नी का दोस्त हूँ मेरा नाम लोहिदास है अबो भाई मैंने बताय था मैं उस दिन आय थे अंदर आ जाई है अबो है ना नदी किनारे से सब कहानी सुनी है सच किसी को नहीं जाना है से सीता की जान की पिछें वो जब तक मैं हूँ मेरी बेन को के हाथ नि लगा सकता बॉम्बे जाकर आप शरीफ से भी ले? मिला उन्नी ने आत्मात्या नहीं की थी उसे मारा गया है किसमे? अंडर वल्ड के राजाओं ने अंडर वल्ड के बारे में उन्नी ने एक फाइल तैयार की थी उसी का बदला लिया गया है बीमारी और आत्मात्या सब उनकी बनाय हुई कहानी है उनका नमक खाने वाले पेपर वालों को काम आसान हो गया लेकिन सच्चाई हमेशे अच्छो भी थोड़ी ने रहे सकती है उन्नी के कातलों को अरेश्ट कर लिया गया है मैंने पहले ही बोला था सत सामने आकर रहेगा अल्ला सब देखता है सच्चाई पता चलकर भी उन्नी को खो दिया ना मैंने भाई अभी तो मेरे माँ बापको भी बीमारी की वज़े से आच छुक का थपा बेटी जिन्दगी कभी कभी ऐसी ही है विधी के सामने हारना नहीं जीतना है तुम्हें साथ में अभू के जिसे मनवाला और धेरिशाली एक भाई भी है ना लेकिन उसके लिए हमारे पास कोई सबूत नहीं है सबूत है पोस्ट माटम रिपोर्ट के साथ सारे सबूत शरीफ ने मुझे दिये ये लो अब इस लड़की की आंसों का अंत होगा इसा मानलो में कि अल्ला की कसम खाता हूं अबू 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 क्या हुआ अचुतन भाई जितनी जल्दी हो से के उस लड़की को यहां से लेकर निकल जाओ नहीं तो वो लोग तुम्हें मार देंगे अचुतन भाई हमारी उनी को कोई भी मरे नहीं थी वो लोग इस घर को भी जला देंगे तुम लोग यहां से जल्दी निकल जाओ हम चलते हैं भाई मुझे तुम लोग जल्दी आओ मैं नदी के गिनारे इंतिजार करता हूं बेटी फिक्र मत करो हम चलते हैं अंदर मत जाओ आ जाओ चलो चलो जल्दी करो खरill है करो चलो अधिकर जैश्व नदी के बाद है करो चुपाऊबाए जाओ कुण कि आए इंडिया आओ आजयो दो बार कर गया चारोट देखो कहीं छीपा रखो दो नोगा वो दून रहा दो इसे सब्सक्राइब इसको नहीं में भी नहीं कोई क्र दोगते हैं बार कर दो से व्बर्दा रखो जैं रार दो टार के भी व्बर्दा थोड़ा उचलना दसू एलाँ झेड़ norm MA टेड़ पर हुआ सित थी को में यप पर हुआ यह यह वार सित थी को सित थी थेड़ सित नहां। बाई सिता नहीं इंबत पता पाँ बाई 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 मुझसे नहीं बाई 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 कि बाई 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 लुよ अ लु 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 ऱ रन आगा दू से हैं इसे एक वोग देखर आगां और यार वो तो भाग है कोई दूसरी ना देखो दूसरी ना देखो जल्दी करो जो फा गए आगर दो शितना सब्सक्राइब अब दोबारा यहां पर लोड़ कर देखना भी मत आधा बने की तो बिलकुल मत सोधना भाव करतां थे अधाना उजए लाएक हो तुम्हें तो पहले निकाल देना चाहिए था हुए हुए औॉ… मा… मा… इटीज isineखिए। Maa! Maa! हुआ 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 है हुआ ुआ हुआ हुआ तानी नतानानानी तन्नानतानानानी तानी नतानानानी तन्नानतानानानी तानानी तानानी नतानानानी